अब परमात्मा के बारे में कुछ आगे विचार जो निकट है वह चुक जाता है जो निकट से भी निकट है वह असंबव है इसलिए मचली सागर को नहीं जान पाती दूसरी बात सागर में ही पेदा होती है मचली सागर में ही जीती है मचली का सागर ही भोजन है सागर ही उसका पे है सागर ही उसका प्रान है मचली के लिए सागर ही सब कुछ है फिर सागर में मरती और लिन हो जाती है जानने के लिए मौका नहीं मिलता क्योंकि मचली को सागर से दूरी नहीं मिलती फासला नहीं मिलता उसको अंतर नहीं मिलता मचली को सागर का पता चलता है तब अगर कोई उठा कर उसे सागर के किनारे फैंक दे तब भी यहाँ बड़ी उल्टी बात हुई सागर का पता तब चलता है जब सागर से दूर हो जाए तो मचली तडपती है रेट पर दूप में तब उसे सागर का पता चलता है तब उसे सागर होने का एहसास होता है क्योंकि इतनी दूरी तो चाहिए पता चलने के लिए पैदा होने के भी पहले जो मौजूद था और मरने के बाद भी जो मौजूद रहेगा और जिसमें ही पैदा हुए और जिसमें ही लिन हो गए उसका पता कैसे चलेगा पता चलने के लिए थोड़ी बिछडन थोड़ा बिछो होना चाहिए थोड़ा अंतर होना चाहिए थोड़ी दूरी होनी चाहिए इसलिए मचली को सागर का पता नहीं चलता किनारे पर कोई फैंक दे तो ही पता चलता है सागर का आदमी की और भी मुसिबत है, परमात्मा सागर ही सागर है, उसका कोई किनारा नहीं जिस पर आपको फेंका जा सके, आप तडपने लगे मचली की तरह, ऐसा कोई किनारा होता तो बड़ी आसानी हो जाती, ऐसा कोई किनारा नहीं परमात्मा सागर ही सागर है इसलिए तो जो परमात्मा में किनारा खोजते हैं वे उसे कभी नहीं खोज पाते जो परमात्मा की मजदार में डुबने को राजी है उनको ही उसका किनारा मिलता है किनारा है ही नहीं उसे खोजने का कोई उपाए नहीं है और किनारा हो भी कैसे सब जी जो का किनारा हो सकता है समस्त का किनारा नहीं हो सकता क्योंकि किनारा बनता है किसी और चीज से नदी का किनारा बनता है सागर का किनारा बनता है और चीज से परमात्मा के अतिरिक्त कुछ और नहीं है जिससे किनारा बन सके परमात्मा का अर्थ ही है इतना कि जिसके अतिरिक्त और कुछ नहीं है परमात्मा का मतलब कोई आकास में बेटे हुए किसी व्यक्तिका नहीं है जो जगत को चला रहा हो ये तो किवल बच्चों की कहानिया है परमात्मा से अर्थ है उस तत्व का जिसके अतिरिक्त और कुछ भी नहीं है यह उसकी वेज्ञानिक परिवाशा हुई परमात्मा का अर्थ है समस्त, सर्व, सब कुछ जो भी है जो भी है उसका कोई किनारा नहीं हो सकता क्योंकि उसके अतिरिक्त कुछ किनारा बनने को बचता ही नहीं इसलिए परमात्मा मजधार है वहाँ कोई किनारा नहीं है जो डुबने को राजी है वही उबर जाता है और जो उबरने की कोशिस करता है वह बुरी तरह डूपता है कोई किनारा हो तो पता भी चल जाए इसलिए हमें पता नहीं चला है उसी में हम है जिसे हम खोशते हैं उसी में हम है जिसे हम पुकारते हैं उसे पुकारने की जराबी जरूरत नहीं है क्योंकि इतनी भी दूरी नहीं है कि हमारी आवाज हमें जोर से पुकारने पड़े इसलिए कबिर ने कहा है कि क्या तुमारा खुदा बहरा हो गया है जो तुम इतनी जोर से अजान पड़ते हो क्या तुम्हारा इस्वर बहरा हो गया है जो तुम इतनी जोर से पुकारते हो इतने पास है कि आवाज देने की भी तो जरूरत नहीं अगर मौन भी कुछ बितर होगा तो वह भी सुन लिया जाएगा प्रमात्मा हमारे से इतने पास है दुसरे को पुकार ना हो तो आवाज देनी पड़ती है खुद को पुकारने के लिए आवाज देने की क्या जरूरत है दुसरे कातो तब ही सुनाई पड़ता है जब सब्द ध्वनित हो स्वयम कातो मौन भी सुनाई पड़ता है इन विचारों का शारान से परमात्मा कहीं और नहीं है हमारे बितर ही है बाकी अगले अध्याए में